नमस्कार आप देख रहे हैं गुजरात तका कुरुना स्पेशल बुलेटिन और आपके साथ मैं हूँ सौम्या सवेरे से एहमदाबाद पुलिस का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जी हाँ ये वीडियो रामोल इलाके का है जहाँ पर पुलिस सोशल डिस्टिंसिंग का किस तरीके से पालन लोगों से करवा रही है आईए देखते हैं ड्रॉन कैमरे से सबजी बेचने वालों की ली गई ये तस्वीरे एहमदाबाद की रामोल इलाके की है अब तस्वीरों में देख सकते हैं दूर दूर तक सबजी बेचने वाले लोग सोशल डिस्टिंसिंग बनाए हुए हैं और ये वहवस्ता इलाके की स्थानिय रामोल पुलिस द्वारा की गई है और अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है ये तस्वीर दिखाने के बाद चली अब आपको लिये चलते हैं अमदाबाद के सानन दिलाके में जी हाँ, जहाँ पर सरेयाम सोशल डिस्टिंसिंग की धजिया उड़ रही है तस्वीर देखकर आपको ये लग रहा होगा कि कोई तीज तहवार है, खरीदे चल रही है मार्केट इंसानों से लवालब भरा हुआ है हर एक शक्स इधर मानो सोशल डिस्टिंसिंग से अंजान नजर आ रहा हो ऐसा लग रहा है दूर दूर तक बस भरा हुआ बाजार और इंसानों का जमावडा दिख रहा है शक्ल पर कोरोना की दहशत तो दूर की बात है शायद ये सारे लोग कोरोना से अंजान नजर आ रहे हैं ये तस्वीरें सरकार के सारे लोग डाउन की नीतियों को मूच इढ़ाती नजर आ रही हैं रमजान का महीना चल रहा है और ऐसे में एमदाबाद सिविल अस्पताल में मुस्लिम समुदाई के जो मरीज कोरोना के चलते बिमार है एडमिट है उनके लिए खास नमाज अदा करने की व्यवस्था की गई है केंद्र की टीम आज गुजरात पहुंची जहां पर चर्चा हुई कि किस तरीके से लोग डाउन खुलने के बार फैक्ट्रीज और साथ साथ में इंडिस्ट्रियल एरिया है वो काम करेंगे केंद्र की टीम आज गुजरात पहुंची जहां पर बैठक और चर्चा हुई के लोग डाउन रिलैक्सेशन के बाद फैक्ट्री और इंडिस्ट्रीज कैसे पिक अप होगी किस तरीके से काम किया जाएगा गुजरात में अगर फैक्ट्रीज खुलती हैं तो किन बातों का खास ध्यान रखा जाएगा टीम GIDC और EPMC में भी पहुंची जहां पर निरिक्षन किया और लोग डाउन के बाद की परिस्थितियों का किस हिसाब से सामना किया जाएगा उसकी भी चर्चा करने में आई सूरत में आज मजदूरों द्वारा वापस से तोड़ फोर्ड की तस्वीरे सामने आई है और इसी के साथ मजदूरों ने वतन बापसी की भी मांग लिए सूरत का डाइमंड बूर्ड्स प्रोजेक्ट में फिर एक बार मजदूरों ने हंगामा किया और तोड़ फोर्ड की खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और मजदूरों को बैट कर समझाने का प्रयास किया गया मजदूरों ने आरोप लगाया कि उन्हें खाना पीना नहीं मिल रहा है और वे लोग अपने गाउं जाना चाहते हैं गौर तलब है कि लॉकडाउन के बावजूद यहां प्रोजेक का काम चल रहा है गौर तलब है कि गुजरात में अब तक कोरोना केसिस की संख्या 3550 के पार हो चुकी है एहमदाबाद की बात करें तो एहमदाबाद में संख्या 2500 के पार हो चुकी है और अब तक गुजरात में 162 लोग से भी जादा कोरोना की वज़े से अपनी जान गवा चुके है लोगडाउन के दोरान इंसान घरों में क्या कैद हुए प्रकुती ने अपने रंग बदल दिये बेहत सुन्दर तस्वीर वडूद्रा से सामने आई दे चल ये साथ में मिलके देखते हैं ये सूर्सागर लेक की तस्वीरे तो कोरोना स्पेशल बुलेटिन में अभी फिलहाल इतना ही मुझे दीजिये इजासत गुजरात की बाकी सारी खबरे देखने के लिए आप देखते रहिए गुजरात तक अपना बहुत खयाल रखे नमस्कार